नमस्कार दोस्तों, Anand study online चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो अभी के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार दरोगा यानी कि सब इंस्पेक्टर का जो एग्जाम होने वाला था 2021 में, इसका डेट दिया गया था, जिसमें टोटल पद 2213 निकले थे, उसी के बारे में आज अपडेट पर कुछ हम बात करने वाले हैं। bihar daroga pt exam 2021 जिसका संभावित तिथि मई में दिया गया होगा, मतलब आप लोग बहुत सारे लोग पेपर कटिंग यानी सोशल मीडिया पे भी देखते होंगे कि इसका एग्जाम जो है 2021 के मई में लिया जाना है। टेंटेटिव डेट दिया गया था यहाँ पे मई का। और आप लोग का बहुत सारा कमेंट भी हम सोशल मीडिया पे भी देखते थे, अपने वीडियो पे भी देखते थे, बहुत सारे प्रीवियस में जो वीडियो हम डाले हैं उस पर कि इसका एग्जाम कब होना है। बहुत सारे छात्र या छात्राएं इससे कंफ्यूज हैं क्योंकि उनको तैयारी का एक नया दिशा नहीं मिल पा रहा, मतलब किस प्रकार से तैयारी करें, कितना हम जोर लगाएं तैयारी पर। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे संभावित तिथि जो दिया गया था मई में, और कुछ यहाँ पे सही भी माना जा रहा है कि मई में ही एग्जाम को जो है कंडक्ट करवाया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, आज के जो पेपर में जो अपडेट आए हैं उसको मैंने देखा, उसके बाद सोचा कि आप लोग को भी अपडेट कर दूं इस बात से। हिंदुस्तान के पेपर में अपडेट आया था सुबह में, आप लोग को हम बता देना चाहते हैं मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये अपडेट दिया गया है, दरोगा के लिए भी दिया गया और बाकी जितने सारे एग्जाम पेंडिंग में है, मतलब इसका रिजल्ट आना है, मेरिट आना है, उन सभी पर कार्य होगा। यहाँ पे देखिएगा आप लोग, खास रूप से यहाँ पे बोला गया है कि शिक्षण संस्थान, cinema hall, mall, park, gym सब बंद रहेंगे पंद्रह तक, ये सब बंद रहेंगे। लेकिन खास तौर पर अलग से बोला गया है कि बिहार लोक सेवा आयोग मतलब बीपीएससी का जो एग्जाम होता है, बिहार लोक सेवा आयोग हो गया, बिहार कर्मचारी चयन आयोग हो गया, बिहार तकनीकी चयन आयोग, केंद्रीय चयन परिषद मतलब सिपाही भर्ती जो होता है पुलिस का एग्जाम, बिहार पुलिस का, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग एवं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पर यह नियम लागू नहीं होंगे। मतलब साफ रूप से मुख्यमंत्री के द्वारा बोला जा चुका है कि जितने भी नियम हैं, मतलब आप देख रहे हैं कोरोना के अपडेट के अनुसार, मतलब कोरोना के बढ़ते मामलों में आप देख रहे हैं कि रात में जो है कर्फ्यू लगा दिया जा रहा है सात बजे के बाद रात में। उसके बाद देख सकते हैं बहुत सारे नियम कठोर होते नजर आ रहे हैं, बहुत सारे चीज़ कैंसिल किए जा रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मतलब टेंथ का भी एग्जाम कैंसिल किया गया, ट्वेल्थ का भी कैंसिल किया गया। तो ये सारे चीज़ को देखते हुए मुख्यमंत्री द्वारा ये नियम लागू किया गया है कि और सभी चीज़ तो बंद रहेगा, मतलब शैक्षणिक संस्थान हो गया, वहाँ पे प्राइवेट जितने भी कोचिंग सेंटर मतलब खुले होते थे पटना वगैरह में, बिहार में सभी जगह में। उसके बाद आप देखेंगे जिम जिम बंद हो गया, बहुत सारे खाने वगैरह रेस्टोरेंट वगैरह बंद कर दिए गए। लेकिन यहाँ पे आप लोग के लिए खास तौर पे बोला गया कि बीएसएससी आयोग जो कि आप लोग का आयोग है, दरोगा वाले का आयोग है, तो वहाँ पे उसके द्वारा बोला गया कि उसका जो भी कार्य है उसको नहीं रोका जाएगा, वो सुचारू रूप से अपना काम करता रहेगा। मतलब कि यहाँ पे समझिएगा, जो भी पेंडिंग में रिजल्ट है, मतलब जिसका मेरिट बनना है, जिसका एग्जाम होना है या जिसका रिजल्ट आना है, जैसे आप देख सकते हैं कुछ ही दिन पहले दरोगा का फिजिकल क्वालिफाई मतलब फिजिकल हो चुका है, उसमें बहुत सारे लोग क्वालिफाई किए हैं, तो उनका मेरिट लिस्ट भी तैयार होना है, जिसका भी डेट मतलब आयोग द्वारा तो नहीं बोला गया, लेकिन लगता है कि मई पंद्रह मई मिड मई के पहले आ जाना है, वहाँ पर वो भी देखा जाएगा। फिर देखेंगे आप लोग कि बिहार पुलिस का भी एग्जाम हुआ था, जिसका मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया, बहुत सारे लोगों का ज्वाइनिंग जो है जगह भी बता दिया गया कि कहाँ ज्वाइन करना है, तो उनको ज्वाइनिंग भी कराया जा सकता है। लेकिन ये जो अपडेट है आज का अपडेट है, मतलब कि 19 अप्रैल का अपडेट आपको हम दिए, तो ये 19 अप्रैल से कल 20 अप्रैल के, मतलब आज 19 अप्रैल है और कल 20 फिर 21 में क्या हो जाएगा, क्योंकि कोरोना के बढ़ते रफ्तार से आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि प्रतिदिन जो है स्थिति इतनी खराब होती जा रही है कि मतलब कोई भी निर्णय सही नहीं लिया जा सकता। आज बोला गया है कि ये जो है कि मतलब बीएसएससी आयोग, मतलब जो भी आयोग है उसका काम सुचारू रूप से आगे चलते रहेगा, उस पर कोई भी नियम लागू नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पे हम लोग देख पाएंगे कि ये जो नियम है आगे बदलते हुए नजर भी आ सकते हैं आप लोग को। इसीलिए आप लोग को क्या करना है, कैसे करना है और मुझे कितना ये नियम सही लगता है, क्या ये एग्जाम मई में हो सकता है, क्योंकि ये हम आपको अपडेट दिए आज के अनुसार जो मुख्यमंत्री जी द्वारा बोला गया है, तो उनकी बातों को आप काट भी नहीं सकते हैं। लेकिन बढ़ते दिनों में क्या हम लोग ऐसा अनुमान लगा सकते हैं, मतलब कॉमन सेंस से भी हम लोग बात करेंगे तो इस पर हम एक डिटेल वीडियो लाने वाले हैं कुछ समय बाद, मतलब कुछ ही देर बाद हो सकता है या कल भी एक वीडियो आप लोग के सामने आ जाएगा जिसमें हम डिटेल रूप से चर्चा करेंगे कि बिहार दरोगा का एग्जाम होना है या नहीं होना है मई में। अगर मई में होता है तो आप लोग का रणनीति क्या होना चाहिए, अगर मई में नहीं होता है तब आप लोग का रणनीति क्या होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे नए छात्र जो कि पहली बार दरोगा का एग्जाम देते हैं, बहुत सारे होंगे दूसरी बार तीसरी बार भी दरोगा का एग्जाम दे रहे होंगे, तो उन लोग के संबंधित मतलब क्या आप लोग का रणनीति रहना चाहिए और कैसे आप लोग को इस चीज़ को क्वालिफाई मतलब करना चाहिए pt के एग्जाम को, पहला एग्जाम को, तो इसके लिए हम रणनीति बताएंगे और इसमें विशेष रूप से भी हम चर्चा करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो ये आज का अपडेट था आप लोग को दिए। आप खास रूप से एक काम, काम और कर सकते हैं, मेरा फेसबुक पेज को जाकर जरूर फॉलो कर लीजिए, हो सकता है हम वहां भी लाइव आ सकते हैं आप लोग के लिए, क्योंकि अब मेरा बचा हुआ समय जो है आप लोग के लिए होने वाला है, क्योंकि दरोगा वाले पर थोड़ा सा ध्यान अब ज़्यादा देने वाले हैं हम।
के लिए आप लोग करिएगा।
तो आप लोग को क्या करना होगा कि फेसबुक पेज, ठीक है, फेसबुक पेज का जो है लिंक आपको कहाँ मिलेगा, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे फर्स्ट में दिया गया है, सबसे ऊपर में दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में जाकर के आप फेसबुक पेज से जुड़ जाइए। वहाँ भी अगर हम लाइव आते हैं तो आप लोग को सूचना पहुंच जाए, नोटिफिकेशन पहुंच जाए और वहाँ पे भी बहुत विस्तार से हम लोग साथ में आपस में बात कर सके, ठीक है। तो उसको जाके आप लोग जरूर फॉलो कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए, जो मेरा अगला वीडियो आएगा दरोगा पर ही आएगा, उसके बाद हम उसमें सारा चीज़ डाउट आप लोग का क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। इस वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए उन लोगों में जो लोग नहीं जान रहे हैं आज का अपडेट क्या है, और आप लोग अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।